यूपी में छठ महापर्व पर सार्वजनिक अवकाश घोषित। दस नवंबर को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया। सीएम योगी ने एक दिन की छुट्टी देने का निर्देश दिया। जन भावनाओं का सम्मान करते हुए अवकाश घोषित हो, सीएम योगी ने कहा। जिलाधिकारी स्थानीय परंपरागत तरीके से अवकाश घोषित करें। यूपी में छठ महापर्व पर सार्वजनिक अवकाश घोषित। दस नवंबर को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। सीएम योगी ने एक दिन की छुट्टी देने का निर्देश दिया। जनभावनाओं का सम्मान करते हुए अवकाश घोषित हो, सीएम ने कहा। जिलाधिकारीगण स्थानीय परंपरा के अनुरूप निर्णय ले, सीएम ने कहा। यूपी में छठ महापर्व पर सार्वजनिक अवकाश घोषित। दस नवंबर को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया। सीएम योगी ने एक दिन की छुट्टी देने के निर्देश दिए। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। जनभावनाओं का सम्मान करते हुए अवकाश घोषित हो। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का प्रयागराज दौरा। सुबह साढ़े दस बजे संगम क्षेत्र प्रयागराज पहुंचेंगे डिप्टी सीएम। छठ पूजा कार्यक्रम में होंगे शामिल। छठ पूजा समिति की ओर से आयोजित कार्यक्रम, लोगों से मुलाकात करेंगे डिप्टी सीएम। सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर सर्किट हाउस में करेंगे मुलाकात। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का प्रयागराज दौरा। सुबह साढ़े दस बजे संगम क्षेत्र प्रयागराज पहुंचेंगे डिप्टी सीएम। छठ पूजा कार्यक्रम में होंगे शामिल। स्वतंत्र देव सिंह का आज प्रयागराज दौरा। इस वक्त की बड़ी खबर, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष आज प्रयागराज जाएंगे। दोपहर दो बजे परमानंद स्मारक पहुंचेंगे। सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती में होंगे शामिल। स्वाभिमान जनसभा को करेंगे संबोधित। स्वतंत्र देव सिंह का आज प्रयागराज दौरा। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष आज प्रयागराज जाएंगे। दोपहर दो बजे परमानंद स्मारक महाविद्यालय में रहेंगे मौजूद। सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती में होंगे शामिल। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आज कार्यक्रम। सीएम योगी का आज बदायूं शाहजहांपुर दौरा।
दस बजकर पचास मिनट पर बदायूं के सहजवान पहुंचेंगे सीएम। कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे सीएम। सहसवान के प्रमोद इंटर कॉलेज में जनसभा को संबोधित करेंगे। करीब साढ़े बारह बजे शाहजहांपुर पहुंचेंगे सीएम। विभिन्न योजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास करेंगे सीएम। जलालाबाद के काकोरी शहीद इंटर कॉलेज में जनसभा को करेंगे संबोधित। जनसभा को भी संबोधित करेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आज कार्यक्रम। सीएम योगी का आज बदायूं शाहजहांपुर दौरा। नहाय खाय के साथ शुरू हुआ छठ का त्योहार। महिलाओं ने बेदिया बनाकर छठ की शुरुआत की। आज से छत्तीस घंटे का निर्जला व्रत रखा जाएगा। दस ग्यारह नवंबर को लक्ष्मण मेला मैदान में कार्यक्रम। नहाय खाय के साथ शुरू हुआ छठ का त्योहार। महिला ने बेदिया बनाकर छठ की शुरुआत की। आज से छत्तीस घंटे का निर्जला व्रत रखा जाएगा। दस ग्यारह नवंबर को लक्ष्मण मेला मैदान में कार्यक्रम। नहाय खाय के साथ शुरू हुआ छठ का त्योहार। इस वक्त की बड़ी खबर, महिलाओं ने बेदिया बनाकर छठ की शुरुआत की। किसान आंदोलन की पहली बरसी आज। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आज सिंघू बॉर्डर पर दो बजे बैठक होगी। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी। आंदोलन की पहली बरसी से जुड़े फैसले लिए जाएंगे। किसान आंदोलन की पहली बरसी आज। आज सिंघू बॉर्डर पर दो बजे होगी बैठक। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी। आंदोलन की पहली बरसी से जुड़े फैसले लिए जाएंगे। किसान आंदोलन की पहली बरसी आज। आज सिंघू बॉर्डर पर दो बजे बैठक होगी। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक होगी। आंदोलन की पहली बरसी से जुड़े फैसले लिए जाएंगे। लखीमपुर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। थाने के सामने से खड़ी डी सी एम हुई चोरी। वाहन स्वामी के मकान के सामने से की चोरी। सुबह जागने के बाद हुई घटना की जानकारी। मैगलगंज कोतवाली कस्बे का मामला। लखीमपुर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। थाने के सामने से खड़ी डी सी एम हुई चोरी। वाहन स्वामी के मकान के सामने चोरी। सुबह जागने के बाद हुई घटना की जानकारी। मैगलगंज कोतवाली कस्बे का मामला।
लखीमपुर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। थाने के सामने से खड़ी डी सी एम हुई चोरी। वाहन स्वामी के मकान के सामने चोरी। सुबह जागने के बाद हुई घटना की जानकारी। मैगलगंज कोतवाली कस्बे का मामला। लखीमपुर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। थाने के सामने से खड़ी डी सी एम चोरी। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता धीरज जुड़ चुके हैं लखीमपुर से। धीरज, थाने के सामने से चोरी हुई है, कई बड़े सवाल उठाए जाएंगे, क्या कहेंगे इस पे?
जी बिल्कुल, बता दें लखीमपुर के मैगलगंज कोतवाली क्षेत्र के जस्ट कोतवाली गेट के सामने डी सी एम रात में खड़ी की खड़ी की गई थी डी सी एम मालिक के द्वारा। सुबह रात में ही चो, चोरों के द्वारा उसको चोरी किया गया है। जब सुबह मालिक मालिक को जानकारी हुई, जब उठे तो देखा अंदर से गेट भी, बाहर से गेट भी चोरों के द्वारा बंद किया गया था कि अगर जाग जाए तो बाहर ना आ सके।
जी
कहीं ना कहीं कोतवाली मैगलगंज पुलिस पे सवालिया निशान उठ रहे हैं कि किस तरीके से गश्त की जा रही है। जस्ट बिल्कुल कोतवाली गेट के सामने से चोरी की गई है डी सी एम।
जी, तो क्या उस इलाके में या फिर घर के आसपास कोई सी सी टी वी कैमरा लगा था, क्या उसमें फोटो कैद हुई है?
बिल्कुल आ, आ, अभी सी सी टी वी कैमरे से कोई ऐसा फुटेज अभी नहीं मिला है, लेकिन अगर हम बात करें कि जस्ट कोतवाली गेट के सामने सी सी टी वी कैमरा फिलहाल अगर लगा होता तो आज ये घटना न होती, अगर होती तो शायद उसी उस सी सी टी वी कैमरे से खुलासा हो जाता। कहीं ना कहीं कोतवाली पुलिस की लगातार गश्त की पोल खुल रही है, सवालिया निशान लग रहे हैं, बराबर ऐसी घटनाएं हो रही हैं मैगलगंज कोतवाली क्षेत्र में।
जी।
लेकिन अगर हम बात करें कोतवाली पुलिस की तो बिल्कुल पूरी तरीके से कोतवाली पुलिस की अगर गश्त समय से की जाती है अगर तो शायद ये घटना आज न होती।
जी, तो क्या पुलिस का क्या कहना है इस मामले पे?
पुलिस पुलिस का कहना है कि हमें जो सूचना मिली हम बाकायदा छानबीन कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं, बहुत जल्द से जल्द खुलासा करेंगे। लेकिन कैसे अभी अभी तक कोई ऐसा ऐसा सबूत या कुछ बयानबाजी नहीं की बत, बता रहे हैं कि, कि किस तरीके से हम छानबीन कर रहे हैं, लेकिन कहना है कि हम छानबीन कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता धीरज जुड़े थे। तो थाने के सामने से सीधा चोरी हो गई है और बड़े सवाल उठ रहे हैं कि आखिर पुलिस क्या कर रही थी कि उनके थाने के सामने से ही कार चोरी हो जाती है। अब लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। एस जी पी जी आई भी जीका वायरस की चपेट जांच करेगा। सरकार के निर्देश पर पी जी आई करेगा जांच। जीका संक्रमित की संख्या लगातार बढ़ रही। पी जी आई में भी इसके नमूने की जांच की जाएगी। एस जी पी जी आई के जांच के लिए किट का इंतजाम। अभी तक सभी नमूने के जी एम यू में जांचे जा रहे थे।
लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। एस जी पी जी आई भी जीका वायरस की जांच करेगा। सरकार के निर्देश पर पी जी आई करेगा जांच। जीका संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही। पी जी आई में भी इसके नमूनों की जांच की जाएगी। एस जी पी जी आई को जांच के लिए किट का इंतजाम। चलती ट्रेन से गिरा अज्ञात वृद्ध, बड़ी खबर सामने आ रही है, गंभीर रूप से घायल हुआ। जी आर पी पुलिस ने पहुंचाया अस्पताल। बुलंदशहर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, डॉक्टरों ने मृत घोषित किया। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। मृतक की शिनाख्त में जुटी police. Khurja junction platform number तीन पर हुआ हादसा। चलती ट्रेन से गिरा अज्ञात वृद्ध। बुलंदशहर से बड़ी खबर सामने आ रही है, गंभीर रूप से घायल हुआ वृद्ध। जी आर पी पुलिस ने पहुंचाया अस्पताल। डॉक्टरों ने किया मृत घोषित। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है बुलंदशहर से, जहां मृतक की शिनाख्त में जुटी है police. Khurja junction platform number तीन का बताया जा रहा है हादसा। चलती ट्रेन से गिरा अज्ञात वृद्ध। बुलंदशहर से बड़ी खबर सामने आ रही है, गंभीर रूप से हुआ घायल।